Welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो फ्रेंड्स, Per day की तरह जैसे हम लोग 10 क्वेश्चन general engineering का syllabus कवर करते हैं जो JSSC JE and BPSC AE के लिए बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, कोई भी एग्जामिनेशंस के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं general engineering का, तो ये सारे क्वेश्चंस बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि आपका जो general engineering का syllabus है वो कवर हो सके और इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। तो आज हम लोग 10 क्वेश्चन फिर से करेंगे general engineering का, जो मेनली फोकस हो रहा है हम लोगों का JSSC JE and BPSC AE का syllabus. तो फ्रेंड्स, आज जो हम लोग कवर करने वाले 10 क्वेश्चंस, तो ये क्वेश्चंस बहुत ही हार्ड होने वाला है सिविल एंड इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, क्योंकि ये पार्ट जो है ये मैकेनिकल वालों के लिए है और ये मैकेनिकल पार्ट हम लोग कवर कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैकेनिकल वालों को बेनिफिट होगा, तो हम लोगों को general engineering में जो मैकेनिकल पार्ट दिया गया है उनमें से ये पार्ट हमने लाया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखना और एक एक क्वेश्चंस को समझने की कोशिश करना, क्योंकि ये general engineering का क्वेश्चंस है और ये क्वेश्चंस बहुत ही इम्पोर्टेंट है और JPSC AE previous years में कई क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि पूछा गया है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और आज का क्वेश्चंस मैकेनिकल वालों के लिए इजी होने वाला है एंड सिविल एंड इलेक्ट्रिकल वालों के लिए थोड़ा डिफ़िकल्टीज होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, in case of pure shear at a point the sum of normal stresses on two orthogonal planes is equal to. Option है maximum shear stress, twice the maximum shear stress, half the maximum shear stress, zero. तो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है ये strength of materials and engineering mechanics से रिलेटेड है। तो इसके बाद जितना भी मैक्सिमम क्वेश्चन आएगा वो सारा मैकेनिकल पार्ट से रिलेटेड होगा। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है कि in case of pure shear stress, pure shear stress के केस में किसी पॉइंट पर सम ऑफ नॉर्मल स्ट्रेस जो होगा दो ऑर्थोगोनल प्लेन का, तो वो किसके इक्वल होगा? तो ऑप्शन जो होगा वो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस के इक्वल होगा, क्योंकि मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का जो फॉर्मूला होता है in case of pure, pure shear normal stress two D में जो होता है तो वो sigma one is equal to tau होता है and sigma two is equal to minus T होता है। और एक्स कोऑर्डिनेट में जो सिग्मा का वैल्यू होता है वो जीरो होता है एंड वाई कोऑर्डिनेट में भी सिग्मा का वैल्यू वो जीरो होता है। तो यहाँ पर जो पूछा गया है in case of pure shear, pure shear, तो किसी भी पॉइंट पे, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कि टू ऑर्थोगोनल प्लेन्स में तो किसके इक्वल होगा, तो यहाँ पर मैक्सिमम शियर स्ट्रेस के इक्वल होगा, क्योंकि sigma Y is equal to zero होता है and sigma X is equal to zero होता है, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस के इक्वल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ये क्वेश्चन jpsc ae 2013 में पूछा गया है general engineering में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। For an irreversible process entropy change is. ये क्वेश्चंस मैकेनिकल पार्ट से रिलेटेड है और अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स या बोल सकते हैं हीट एंड मास ट्रांसफ़र से रिलेटेड है। तो क्वेश्चन है फॉर एन इरिवर्सिबल प्रोसेस, तो प्रोसेस बहुत टाइप का होता है, एडियाबैटिक होता है, रिवर्सिबल होता है, इरिवर्सिबल होता है। तो इसमें एंट्रोपी चेंज का फॉर्मूला पूछा गया है। तो एंट्रोपी जो चेंज होगा वो ग्रेटर देन किसके होगा, मोर देन होगा या लेस देन होगा या इक्वल टू जीरो होगा। तो ऑप्शंस है greater than del cube by T equal to del cube by T less than del cube by T equal to zero. तो क्वेश्चंस का जो आंसर हो जाएगा करेक्ट वो greater than del cube by T होगा। तो करेक्ट ऑप्शंस ए हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो चेंज ऑफ एंट्रोपी होता है वो del cube by T plus S general होता है। तो ये किसके लिए होता है, इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए greater than del cube by T हो जाता है। और अगर यही रिवर्सिबल प्रोसेस रहेगा तो रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए ये क्या होगा, जीरो, मोर देन जीरो हो जाएगा। और अगर जनरल में रहेगा तो मोर देन डी एस हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है और ये भी क्वेश्चंस jpsc ae 2013 में प्रीवियस ईयर्स में general engineering में पूछा गया है। और ये क्वेश्चंस मैकेनिकल पार्ट से था जो कि jssc je में दिया गया था। ये क्वेश्चंस पूछ सकता है आपको नेक्स्ट अपकमिंग एग्जामिनेशंस में। तो आपको बस याद रखना है कि अगर इरिवर्सिबल प्रोसेस रहेगा तो एंट्रोपी जो चेंज होगा तो del Q by del, del Q by T से वो ज़्यादा होगा, greater than del Q by T होगा। Next question, to reduce the possibility of knock in the C I engines the first elements, elements of fuel and air should be option है high temperature, high density, short delay, all of the above. तो इसका करेक्ट आंसर होगा, क्या कहते हैं, to reduce the possibility of knock.
नॉक की पॉसिबिलिटी को रिड्यूस करने के लिए सी आई इंजन में फर्स्ट एलिमेंट जो होगा फ्यूल एंड एयर का, वो क्या होना चाहिए, उसमें क्या होगा, कैसा होना चाहिए। तो ऑप्शन है high temperature, high density, short delay, all of the above. तो इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए ऑल ऑफ द एबव, क्योंकि जब रिड्यूस करते हैं हम लोग नॉकिंग को सी आई इंजन में तो ये सारा प्रॉपर्टीज को फॉलो करना चाहिए। टेम्परेचर भी हाई होना चाहिए, डेंसिटी भी हाई होना चाहिए और शॉर्ट डिले होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये सारे questions IC engine, applied thermodynamics and machine design, heat and mass transfer इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड है, जो कि डिप्लोमा वाले एंड बीटेक वाले पढ़ते हैं, मैकेनिकल ब्रांच वाले। Next question, in impulse reaction turbines the pressure drops in fixed nozzles, in moving blades, in fixed blades, in both fixed and moving blades. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो in both fixed and moving blades, fixed and moving blades दोनों में होगा। तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। तो इम्पल्स रिएक्शन के बारे में पूछ रहा है टरबाइंस का, तो प्रेशर जो ड्रॉप्स होगा किसमें होगा, फिक्स्ड एंड मूविंग ब्लेड्स दोनों में होगा। तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। Next question, absorptivity of a body will be equal to its emissivity at all temperatures, at one particular temperature, when the system is under thermal equilibrium, at critical temperature. तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा। यहाँ पर पूछा गया कि एब्जॉर्ब एब्जॉर्प्टिविटी जो है किसी बॉडी का वो किसके इक्वल होगा अगर इसका इमिसिविटी, तो ऑप्शंस हो जाएगा C, when the system is under thermal equilibrium. जब सिस्टम अंडर थर्मल इक्विलिब्रियम के कंडीशन में होगा तो absorptivity of a body will be equal to its emissivity. तो एब्जॉर्बिटी जो है किसी बॉडी का उसके इमिसिविटी के इक्वल होगा जब बॉडी थर्मल इक्विलिब्रियम में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in order to increase sensitivity of U tube manometers one leg is usually inclined by an angle theta. Sensitivity of inclined tube to sensitivity of U-tube is equal to option है sine theta, one by sine theta, cos theta, one by cos theta. तो यहाँ पर पूछा गया है यूट्यूब मैनोमीटर के बारे में कि इसका जो इंक्लाइंड, तो जब भी इंक्लाइंड होगा तो वन बाई साइन थीटा होगा, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है to avoid cavitation in centrifugal pumps, suction pressure should be low, delivery pressure should be low, suction pressure should be high, delivery pressure should be high. तो कैविटेशन को अवॉइड करने के लिए सेंट्रीफ्यूगल पंप्स में हम लोग क्या करते हैं वही यहाँ पर पूछा गया है। तो इसका correct answer suction pressure should be high. Pressure जो होना चाहिए सेक्शन का वो हाई होना चाहिए, तो हम लोग अवॉइड कर सकते हैं कैविटेशन को सेंट्रीफ्यूगल पंप्स की। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जामिनेशंस में पूछा गया है, जैसे central SSC JE and JPSC AE 2013 में भी ये क्वेश्चंस पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the basic equation of thermal radiation from which all other equations of radiation can be derived. Question पूछ रहा है what is the basic equation of thermal radiation from which all other equation of radiation can be derived. तो बेसिक इक्वेशन क्या है थर्मल रेडिएशन का जिससे कि जो दूसरा इक्वेशन होता है रेडिएशन का उसको भी डिराइव किया जा सकता है। ऑप्शन है Stefan Boltzmann equation, Planck's equation, Wien equation, Rayleigh Jeans formula. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो हो जाएगा Planck's law of thermal radiation. तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, प्लांक्स इक्वेशन। तो प्लांक्स इक्वेशन जो होता है वो क्या होता है, एक बार हम लोग देख लेते हैं कि प्लांक इक्वेशन क्या होता है। तो E B lambda is equal to F lambda T, इसी से हम लोग इसको कैलकुलेट करते हैं। तो फॉर्मूला होता है two pi C one by pi to the power five into E to the power C two by pi T minus one. तो इसका वैल्यू जो होता है वो watt per metre square micrometre में होता है। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। और लास्ट क्वेश्चन जो हम लोग किए to avoid cavitation in centrifugal pumps, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो suction pressure should be high होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। Next question what is the, sorry ये डबल डबल क्वेश्चन हो गया है, तो हम लोग अभी लास्ट टाइम ये क्वेश्चंस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In insulated box containing 0.5 kg of a gas having CV is equal to 0.98 kg per kg Kelvin falls from a balloon 4 kilometer above the earth's surface. The temperature rise of the gas when the box hits the ground is. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ये हम लोगों का न्यूमेरिकल से निकलेगा एंड ये वैल्यू कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो जो इसमें वैल्यू पूछा गया टेम्परेचर का, उसका फॉर्मूला होता है M G H is equal to, पहले हम लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, एनर्जी को बैलेंस करना होगा। तो एनर्जी को बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, पोटेंशियल एनर्जी, तो del P E is equal to change in internal energy, तो डेल ई, तो M G H is equal to M C V delta T. तो इससे हम लोग कैलकुलेट करेंगे, तो डेल्टा टी हम लोगों को कैलकुलेट करना है, तो delta T is equal to हो जाएगा जी एच बाई सी वी। तो जी का वैल्यू हम लोग नाइन पॉइंट एट लेंगे इंटू फोर, एच का वैल्यू जो है वो फोर इंटू, यहाँ पर आप देख सकते हैं किलोमीटर है, जो हाइट है four kilometre, four into ten to the power three by C V का वैल्यू पूछा है। तो सी वी का वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है जीरो पॉइंट नाइन एट, तो हम लोग क्या करेंगे जीरो पॉइंट नाइन एट लिख देंगे, जीरो पॉइंट नाइन एट इंटू यहाँ पर भी केजी में है और किलो जूल है, into ten to power three. तो जब इसको कैलकुलेट करेंगे हम लोग तो del T is equal to आ जाएगा फोर्टी केल्विन। फ्रेंड्स स्पेस थोड़ा कम है इसीलिए थोड़ा हम लोगों का जगह कम बचता है और कैलकुलेशन जिग जैग हो जाता है, इधर उधर हो जाता है। तो इसका सॉल्यूशन करके जो आंसर आएगा वो del T is equal to forty kelvin. बस ये वाला फॉर्मूला याद रखना आपको, del T is equal to G H by C V. तो जी का value nine point eight one and H का वैल्यू जो हाइट है गुब्बारा का, बैलून का, four kilometre and C V का वैल्यू दिया है जीरो पॉइंट नाइन एट। बस ये वाला फॉर्मूला याद रखना और इससे वैल्यू पुट करके हमारा निकल जाएगा। तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा इसका सी फोर्टी केल्विन। बहुत ईजी था ये क्वेश्चंस और सिविल इलेक्ट्रिकल वालों के लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट था, क्योंकि हम लोगों ने, जिन लोगों का सिविल ब्रांच है, इलेक्ट्रिकल ब्रांच है, उन लोगों ने ये सब्जेक्ट नहीं पढ़ा है। इसीलिए तो हम लोग general engineering का syllabus कवर कर रहे हैं, ताकि ब्रांच पेपर तो हर कोई पढ़ के जाएगा, लेकिन जो general engineering है वो syllabus कवर करना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। और इंजीनियरिंग जॉब्स अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। और बहुत सा ऐसा सब्जेक्ट है जिनका सब्जेक्ट लेक्चर भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है। एंड इंजीनियर, general engineering का syllabus objective type multiple choice हमने कई लेक्चर डिस्कस कर दिया है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।